के मालिनी कुलाधिपती प्रोफिसर अशोग मोदा के मालिन्ग क्रिप्या आप सभी अपना स्थान ग्रहन करें मन्चासीन समाननी अतिथी गणों का अभिवादन एवं सादर अनुरोद क्रिप्या दीप प्रजवलन करें करें प्रजवलन करें करें प्रेटी बीद आवारी ते ते अधारी ते अधारी जडेवी आधारी ते वे ले फिता हरे अधारी ते जडेवा जडेवां प्रेवी जगनी रवादा, जए में आता, जएती शों देवर जायनी जनत का कर्यान कर्मा तुम्रों भी नगी नाशी तुम्रों से दिए जेखे अवार से राश्या जैपी नाशी दिया ठी नाशी हृ जैपी जेखे अवार से राश्या जैपी जेखे अवार से राश्या विख्षांत समारों की आगामी कार्यवाही हेतू विश्व विद्याले के कुलसचु प्रोफेसर शैलेंदर कुमार मैं डॉक्टर शैलेंदर कुमार पुलसचिव गुरुघाशी दास विश्व द्याले के कुलाधिपती महोदे से अनुरोध करता हूँ कि किर्पया मुझे विश्व द्याले के अस्टम दिछां समारों के शुवारम की घोशना करने की अनुमती प्रदान करें मैं गुरुघाशी दास विश्व द्याले के कुलाधिपती महोदे की अनुमती से विश्व द्याले के अस्टम दिछां समारों के शुवारम की घोशना करता हूँ मैं कुल्पती महोदेया शे श्वागत उद्वोधन एवं वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तूत करने हेतु अनुरोध करता हूँ भारत के राष्टपती परम सम्मानेनिये श्री रामनाथ कोबिंद जी राजेपाल चत्तिसगर्ड सम्मानेनिया सुश्री अनसुया उईके जी मुखे मंत्री चत्तिसगर्ड सम्मानेनिये श्री भूपेश बगेल जी मानेनिये कुलाधिपती प्रफेसर अशोक मोडग जी सम्मानित कारे परिशत एवं विद्या परिशत के सदसे गण गणमाने अतिथी गण एवं आदर्णिये नगरवासी गण, मीडिया के प्रतिनिधी गण, सिक्षक कर्मचारी एवं अधिकारी गण, युवा इसनातक एवं विद्यार्थी गण, विश्व विद्याले के अश्टम सिक दीख्षान समारो के शुब अवसर पर आप सभी का स श्री रामनात कोमिंद जी ने कन्वोकेशन के मुख्य अतिथी का आतिथ स्विकार करने की कृपाह की है, इसके लिए मैं उन्हें शीज जुखा करके प्रडाम करती हूँ, मानेनिये राजेपाल महोदया एवं मानेनिये मुख्य मंत्री महोदय को भी मैं सादर प्रडाम सहयोग प्राप्थ होता रहता है, मैं आपका हिर्दय से स्वागत करती हूँ और यहां आने के लिए आभारी हूँ, 2015 में मैंने जब यह विश्व विद्याले जोईन किया था, तो उसके पहले लगबक 16 महीनों तक यहां पर रेगुलर वीसी नहीं थे, एवं अनेक जटिल स हो रहा है, यह उन सभी समस्याओं से मुक्त होकर इस विश्व विद्याले को सशक्त नीव मिल चुकी है, और यह उची छलांग लगाने को तयार है, मैं उन युवाय सनातकों को बहुत बहुत बधाई देती हूँ, जिनोंने अपने अथक परिश्व से अपने आपको आज एवं पदकों के योग्य सिद्गिया, इस प्रांगण में उपस्ति सभी अभुबावकों को भी मैं बधाई देती हूँ, गुरुभ हसीदास केंद्रिये विश्व विद्याले के कुल्पती के रूप में, आज आपके समक्ष विश्व विद्याले का संशिप्त, प्रगती प्रतिवेदन प्रस्तुत करते हुए, मैं अत्यंत प्रसनता मेहसूस कर रही हूँ, जैसा कि हमारे पवित्र ग्रंथ श्रीमत भागवत गीता में कहा गया है कि ना ही ज्यानेन सद्रिशंप, पवित्र में विद्यते हमारे विश्व विद्याले का प्रसम करताव्य है, सिक्षों को की नियुक्ति की जा चुकी है, और नियुक्ति प्रक्रिया निरंत जारी है, इसके अलावा सैक्षिन गुडबनता बनाए रखने हैं तू, अनेक अन्य सफल प्रयास भी निरंत जारी है, जैसे एकैडमी कैलेंडर का समय बदपालन, समय पर रिजल्ट वर डिग कम्प्यूटेशनल लैंग्वेज लाब, और लाइन कोर्स की सुविदा हेतू मूक्स लाब, मीडिया की टेक्नॉलिजी बेस्ट एदूकेशन के लिए मीडिया लाब, अंग्रेजी भाषा हेतू लैंग्वेज लाब, हमारी सेंटरल लाइब्रेरी में लगबग सभी प्रतिश्चित रिसर्च जर्नल्स को पढ़ सकते हैं, इस नवीनतम डिजिटल इन्फास्ट्रक्चर के माध्यम से कैम्पस में, नौलेज एनी टाइम, एनीवेर और नौलेज एट फिंगर टिप्स को सुनिश्चित किया गया है, वहीं शात्रों के समग्र विक्तित व गतिविदिया हैं, जिसमें की शात्र भाग लेते हैं, उन्नत भारत, मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी होती है, ये उन्नत भारत अभियान के तहट हमने आसपास के ऐसे नो गाउं गोद लिये हैं, जो की जन जाती बहुल है, यहां हमारे विद्यारती अन्वरत कैम् से जुड़ते हैं, और इसे ग्राम भासियों को सीधा फैदा पहुंचता है, हेफा के अंतरगत फंड मिलना बहुत ही दुरूह प्रक्रिया थी, लेकिन हमने अनेक भवनों को पूर्ण कराया, अनेक नए भवन के लिए हमने फंड लाए, लगभग 275 करोड रुपे का फंड मेरे कारेकाल में विशुविद्याले को मिला है, और हेफा की TDS प्रोसेस को पूरा करके भी हमने बड़ी राशी पाने में सफलता पाई है, गुडबत्ता ये शोध को बढ़ावा देने के लिए भी बहत पूर्ण प्रयास किये गए हैं, वर्तमान में लगभग 429 लाख अनुदान प्राप्त, प्रतिश्चित फिस्ट, यूजुसी द्वारा स्पेशल असिस्टेंट प्रोग्राम भी हमें प्राप्त है, लगभग 19 से भी जादा MOU राश्टी और अंतराश्टी सरके किये गए हैं, भारत सरकार की Global Initiative for Academic Networking, ज्यान योजना के तहत हमने विदेशी हम एक्सपर्ट को यहां पर बुलाया है और एक एक हफ़ते से भी ज्यादा के कोर्सेज सिक्षकों को और विद्यार्थियों को अवेलेबिल कराया है, शोध के लिए विश्व विद्याले रिसर्च एंटरेंस टेस्ट लगातार आयोजीत किया जाता है और इस समय लगभग हमारे 200-200 रिसर्च स्कॉलर्स अवेलेबिल हैं, हमारे 949 रिसर्च पेपर ग्लोबली रिकजनाईज जर्नल्स में प्रकाशित हुए हैं, यह विश्व विद्याले महान संत गुरु घासी दाजी के नाम पर स्थापित है, जिन्होंने अपना सारा जीवन वंचित वर्गों क उत्थान के लिए समर्पित किया, उनके जीवन से प्रेणा लेते हुए गुरु घासी दाज विश्व विद्याले में, लैब टू लैंड, अर्थात विश्व विद्याले में उपलब्ध ग्यान का लाब, 36 गड़ के इस्थानी समुदाय को मिले, ऐसे प्रयास भी किये जैसे नेट, स्लेट, गेट, सिविल सर्विसेज, राज्य सर्विसेज आदी में बड़ी संख्या में हमारे विद्यारती सफल हुए है, और इनका Google, Intel, ITC जैसी प्रतिष्टिक कंपनियों में प्लेस्मेंट हुआ है, हमारे शात्र शात्रहों ने राश्ट्री इस्थर की अन शात्र शात्रहें अपनी डिग्रियां वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, फाइनेशल मेरेजमेंट की चर्चा में जरूर करना चाहूंगी, हमें मैं बहुत ही विनमरता पूरवक ये बताना चाहती हूँ, ये अच्छे फाइनेशल मेरेजमेंट के लिए विश्विद्याले क केंद्र सरकार द्वारा बनाई गई वित्र समीती द्वारा विशेश प्रशंशा प्राप्त हुई है, इन सभी प्रयासों से विश्विद्याले के नाम और प्रतिष्ठा में वृद्धी हुई, जिसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिल रहे हैं, इस संबंद में कुछ आ सारा हजार से भी ज्यादा इसे बताता है, उलेखनी यह है कि इसमें शात्राओं की संख्या लगबग 50 प्रतिशत है, सिक्षकों की संख्या भी 219 से बढ़कर 210 से बढ़कर 314 हो गई है, सारांश यह है कि हमारे विश्विद्याले के शात्र शात्राओं का ना केवल सार्का एकाडमिक और प्रोफेशनल डवलप्मेंट हो रहा है, अपित्यु सिक्षा के साथ संसकार का भी निर्माण हो रहा है, समाज एवं राष्ट निर्माण हेतू, हमारे विद्यार्थी देश प्रेम, राष्ट्री एकता एवं अकटनता हेतू, प्रतिबद्ध है, मु अपिशे हम और भी संकल्पित होकर इस विश्व विद्याले के समगर उन्देयन राष्ट्रिय तथा अंतर राष्ट्रिय प्रतिष्ठा प्राप्त करने में सफल हो सकेंगे, मैं पुनह आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ, एवं सादर धनेवाद देती हूँ, जै ह इंद जै भारत अब मैं मानिये कुलपती अब मैं मानिये कुलपती महोदिया शे अन्रोद करना चाहूँगा कि शमारो की शमानिया थी थी मानिया राष्पाल महोदिया जी को स्मिर्थी चिन प्रदान करें अब मैं मानिये कुलपती महोदिया शे अन्रोद करना चाहूँगा कि शमारो के विशिश चातिती मानिये मुख मंत्री जी को स्मिर्थी चिन प्रदान करें अब मैं मानिये कुलपती महोदिया शे अन्रोद करना चाहूँगा कि मंचाशीन मानिये कुलाधी पती महोदिय जी को स्मिर्थी चिन प्रदान करें मैं हमारे मानिये कुलाधी पती प्रफेसर अशोक मोडग जी से उद्वोधन प्रदान करने हैं तु साधर अनुरोद करती हूँ परम सम्माननिय श्री रामनात कोविन्द जी भारत के गड़राज्य के राष्ट्रपती सम्माननिय सुश्री अनुसुया उयकी जी राज्यपाल चत्तिस गड़ सम्माननिय श्री भूपेश बगेल जी मुख्यमंत्री चत्तिस गड़ और जिनकी अकादमिक परिकल्पना से यह विश्व विद्याले उन्नयन के नयने शिखरों के ओर अग्रसर है प्रोफेसर अंजिला गुपताजी कुलपती गुरु घासिदास केंद्री यह विश्व विद्याले कार्य परिशत एवं विद्या परिशत के सदस्य गण समस्त संकायों के संकाया ध्यक्ष गण प्रोफेसर शैलेंद्र कुबार कुलस अचीव समस्त विभागात ध्यक्ष गण शिक्षक अधिकारी एवं कर्मकारी कर्मचारी गण युवास नातक, विद्यार्थी गण, विभिन्न प्रिंट एवं इलेक्ट्रोनिक मीडिया के प्रतिनिती गण, एवं उपस्थित, गणमान्य, अतिती गण, भाईयो और बैनो, महान समाश सुधारक एवं संत शिरोमनी, गुरु घासिदास के नाम से स्थापित, इस दीक्षान्त समारों में उपस्तित होना मेरे लिए हर्षय और गवरों का विशय है, इस समारों में उपाधी ग्रहन करदे वाले सभी विद्यार्थियों को मैं कोटी-कोटी बधाई देता हूं, साथ ही अपने परिश्रम और मेधा से स्वर्ण पदक प्राप्तकर विश्व विद्याले को गवरवान वित करने वाले चात्र चात्राओं को उनकी उपलग्धी के लिए बधाई एवं शुभका मनाई देता हूं, संते नाम पंध के प्रवर्टक के रूप में ख्याती प्राप्त गुरुगासिदास जी ने समाज में व्याप्त विशमता, शोशन तथ जातिवद भेदभाव को समाप्त करने के लिए आजीवन संगर्श किया, उनका मानना था कि समाज में प्रत्यक व्यक्ति समान सामाजिक हैसियत रखता है, मुझे जनकर बहुती प्रसन्नता हुई कि आज 74 चात्रों को पदक एवं 75 चात्रों को पिएजडी की उपाधी से सम मानित किया जा रहा है, आपकी इन उपलद्धियों से हम सभी गवरवान वित है, एवं इस उम्मीद के प्रति आश्वस्त है के आगामी जीवन में आप और बड़ी सफलताये अरजित कर पाएंगे, गुरु घासिदास, विश्व विध्याले के इस अश्टम दीक्षांत सम हो के यादगार दिवस पर मैं विशेश रूप से इनके अभिभावकों को बढ़ाई देता हूँ, जिनों ने अपने बच्चों को प्रोच्साइद करते हुए आगे बढ़ाया, आपके धैर या विश्वास के फलस्वरूप, आपके बच्चे सफलता की उचाई पर किया है, आज का दिन आपके लिए एक सोपान के पूरा और दूसरे सोपान के प्रारंभका है, आगे के सफर में आपको बहुत सी चनोतियों का सामना करना पड़ेगा, मुझे विश्वास है कि इन चनोतियों का सामना करने के लिए विश्व विद्याले ने आपको पहले ही तैयार कर दिया है। ये वास्तों में सराहनिय एवं प्रशासनिय कार्य है जिसके लिए मैं सभी शिक्षकों एवं प्रशासन के सभी आंगों को साधुवाद देता हूँ। जिससे आप सर्वगुन संपन्न होकर प्रदेश और देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दे सके। जीवन में लक्ष असपष्ट होना चाहिए और लक्ष की प्राप्ति के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। कठिन परिश्रम, सहन शीलता, आत्म विश्वास और सकारात्मक मनोवृत्ति से कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है। परिस्थितिया कितनी भी विशभो हमें बिनारों के चुनवतियों और बाधाओं का सामना करना है। एक बार उना मैं स्वर्ण पदक एवं पिएजडी की उपाधी प्राप्त करने वाले सभी होनार चात्र चात्राओं एवं उनके अभिभावोकों को बधाई एवं उनके उजिवल भविश्य की कामना करता हूँ। जय हिन जय भारत। मैं कुला धीपती महोदय शेय अनुरोद करता हूँ कि असनात्कों को प्रस्तूत करने हेतू विभिन विद्या पीठों के अधिस्ठाताओं को अनुमती प्रदान करें। महोदय मैं प्रोफेसर देविंद्र नाज सिंग अधिश्ठाता कला विद्या पीठ कुल छचात्र छात्राओं को आपके सम्मोग डाक्टर राफिरास्पी उपाधियत प्रस्तूत करता हूँ। जिनोंने अपनी अपनी परिच्छा के पाठविसियों का यठाविध अध्यान करने के उपरान स्वस्वा परिच्छा द्वारा अपनी अपनी उपाधियों के ताप्रमाडित की है। मैं प्रार्थना करता हूँ कि इन में से उपस्थी अभ्यर्थियों को इनकी उपाध्यर अनुशासन प्रदान कर इन्हें सम्मानित करें महोदै मैं प्रोफेसर मनीशा दुबे अधिश्ठाता सामाजिक विज्ञान विद्यापीट कुल छे चात्र चात्राओं को आपके सम्मुक डॉक्टर ओफिलासोफी उपाधी हेतु प्रस्तुत करती हूँ जिन्होंने अपनी अपनी परिक्षा के पाठ्थ विश्यों का यथा विदी अध्यन करने के उपरान स्वास्वा परिक्षा द्वारा अपनी अपनी उपाधी योग्यता प्रमानित की है मैं प्रार्खना करती हूँ कि इन में से उपस्थित अभ्यार्थियों को इनकी उपादी हे तू अनुशासन प्रदान कर इने सम्मानित कने Sir, I, Professor Gautam Kumar Patro, Dean, School of Studies of Physical Science, present unto you eight candidates who have been examined and found qualified for the degree of Doctor of Philosophy to which I pray those present may be admitted Sir, I, Professor Amit Kumar Saksena, Adistata, Ganitiaevam, Sangdak Vigyan, Vidyapeet, साथ छात्र छात्राओं को आपके सम्मुख Doctor of Philosophy उपादी हे तू पिस्तूत करता हूँ जनोंने अपनी अपनी परिक्षा के पाठे विश्यों का यदाविधी अध्यन करने के उपरांत स्वैस्वा परिक्षा द्वारा अपनी अपनी उपादी योगिता प्रमानित की है मैं प्रार्थना करता हूँ कि इनमें से उपस्थित अभेरतियों को इनकी उपादी हेतु अनुशाशन प्रदान करें, इन्हें समानित करें Sir, I am Professor LVKS Baskar, Dean School of Studies of Life Sciences, present unto you 11 candidates who have been examined and found to be qualified for the degree of Doctor of Philosophy to which I pray those present may be admitted Sir, I am Professor Manish Vastow, Dean School of Management and Commerce, present unto you the following candidates who have been examined and found qualified for the degree of Doctor of Philosophy to which I pray those present may be admitted Sir, I am Professor S.S. Singh, Adhyshkata Pratikish Natsadhan Vidya Peet, के कुल 77-773 को आपके सम्मुक, Doctor of Philosophy, उपाद हेतु प्रस्तुत करता हूँ जिन्होंने अपनी अपनी परिक्षा के पार्थ बिश्यों का यथा विद्य अध्यन करने के उपरां स्वश्व परिक्षा द्वारा अपनी अपनी उपाद ही उगता प्रमानित की है मैं प्रात्ना करता हूँ कि इनमें से उपस्थित अव्यर्थियों को इनकी उपाद हे तू अनुशासन प्रदान कर इन्हें समानित करे Sir, I, Professor Veshan Singh Rathod, Dean School of Studies in Education present unto you the following nine candidates who have been examined and found qualified for the degree of Doctor of Philosophy to which I pray those present may be admitted अधिस्थाता अद्दर विश्यक सिक्षा और उनसंधान विद्या पीठ के तीन चात्र चात्राओं को आपके सम्मुक डाक्टर फिलोसोपी उपाद ही ये तू प्रस्तुत करता हूँ जिनोंने अपनी अपनी परिक्षा के पाथ विश्यों का यथाविदी अध्यान करने के उपरांद स्वा स्वा परिक्षा द्वारा अपनी अपनी उपाधी योग्यता प्रमानित की है मैं प्रार्थना करता हूँ कि इन में से उपस्तित अभ्यर्थियों को उपाधी धारण करने की अनुमती प्रदान करते हुए निम्न निर्विष्ट अनुशासन दे रहा हूँ मैं तुम्हें इस प्रकार उपदेश देता हूँ सत्य बोलना, अपने कर्तव्य का पालन करना, स्वाध्याय करते रहना सत्य की अवहेलना न करना, अपने कर्तव्य की अवहेलना न करना, समाज कल्यान की अवहेलना न करना, अपनी उन्नती की अवहेलना न करना, ज्यान की प्राप्ति और प्रसार की अवहेलना न करना अपनी माता और मात्रुभूमी को देवी मानना, अपने पिता को देवता मानना, अपने अध्यपक को देवता मानना, अतिथी को देवता मानना, जो अनंदित कर्म है उनका आचरन करना अवरोका नहीं प्रतिग्या करता हूँ यही शिक्षा है यही अनुशासन है यही उच्च शिक्षा का सिद्धान्त है यही आदेश है तुम इसी प्रकार आचरन करना अवश्य ही तुम इसी प्रकार से आचरन करना तुमारा मार्ग कल्यान मैं हो महोदै विभिन अध्यान शालाओं के असनातक असनातक उत्तर उपाधी तथा असनातक पत्रोपाधी के लिए शत्र दोजार अठारा उनीश में जिन अभियर्थियों ने अपनी अपनी परिच्छा के पाठ बिशेयों का यथा विदी अध्यन करने के उपरान शवशवपरिच्छा द्वारा अपनी अपनी उपाधी पत्रोपाधी योगिता प्रमानित की है प्रंतो दिछान समारों में मैं प्रात्ना करता हूँ कि उन अनुपस्तित कुल 2106 छात्रों को उनकी उपादी पत्रपादी प्रदान का श्रमानित करें। तथा स्नातक श्रमानित करता हूँ तथा उपदेश देता हूँ कि वे अपने जीवन एवं आचार में अपने को उपादियों के सिद्ध करें। प्रति निधिद्व करते हैं प्रस्तूत करता हूँ जिन्होंने इस विश्विदालय की सत्र 2018-2019 की विभिन परिछाओं में प्रथम श्रनी प्राप्त कर प्राविन्य सूची में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। बीएसी ओनर्स गनीत कुमारी क्विनी यादव विश्विदालय पदक एबं विश्विदालय द्वारा दोहजार उनीश में आयोजित समस्त परिछाओं में सरवाधीक अंग प्राप्त कर गुरु घासिदास पदक। कर दोल भाप्त ौरु अंग झाल अमलिव और इंफर्मेशन साइंस विनोत कुमार खूटे विश्विद्यालय पदक अमलिव और इंफर्मेशन साइंस विश्विद्यालय पदक अमलिव और इंफर्मेशन साइंस विश्विद्यालय पदक मसी प्रानी सास्त्र कुमारी अर्पिता नाहाग विश्विद्यालय पदक बीटेक मेकैनिकल इंजिनरिंग देवारून दाश भौमिक विश्विद्यालय पदक दी फर्मा कुमारी अयुशी शिंग विश्विद्यालय पदक बीकॉम एललबी कुमारी माधुरी मरकाम विश्विद्यालय पदक बीकुमा पदक बीकुमा दो मैं हमारे आज के समारो के मुख्य अतिथी श्री रामनात कोविंद जी भारत के मानेनी राश्पती जी को नव निर्मित पाँच भवनों का उद्गाटन करने हेतु सादर अनुरोद करती हूँ मैं आज के समारो के विशिष्ट अतिथी श्री बूफेश भगेल जी मानेनी मुख्य मंत्री 36 गड़ शाषन को उद्गवेद नेतु सादर अमंत्रित करती हूँ गुर्खासे दास के अंद्री विशिद्याल है बिलासपूर के अश्टम दिक्छान समारो के आउसर में माननी राश्पती श्री रामनाथ कोवीन जी समान्या सूश्री अंसुयावीके जी मानी राजपाल प्रोफेसर असोक मोडग जी कुलाधी पती गुर्खासे दास के अंद्री विशिद्याल है एवं विशिद्याल है परवार के सदसगन, विद्यार्थी गन, मीडिया के साथियों, गणमान अतिति गन, अदाड़ी साथियों मैं उन सभी विवासाथियों को बदाई देता हूँ, जो अस्टम दिक्षान समारों में सोन पदक और उपाधी प्राप्त करना ले, सभी विद्यार्थियों को बदाई देता हूँ कि जो नौ मेडल प्राप्त हुए उस में से च्छय लड़कियां हैं, तीन लड़के हैं, उस में अंसुचित जाती की भी है, जन जाती की भी है, पिछ़़ों बद्याकिकी लोग भी हैं, जो मेडल प्राप्त के में धेर सारी वधाये और सुबकामना, मैं उन सबी साथियों को भी बदाए देता हूँ जो बेरित में नहीं आ पाए किसी स्रेणी में उत्तरिन होकर उपादी हासिल कर रहे है मेरा मानना है सबी के लिए कुछ न कुछ बहतर करने का आउसर हमेंसे उपलब धराता है सवाल सिर्फ यह है कि आप किस समय या तै करते हैं कि आपका लक्ष क्या है और उस लक्ष पाएने के लिए आप जी जहां से कब जूटते हैं आदेनी साथियों जब आप ठान लेते हैं तो कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती यह यह सकती की पहचान है मुझे खुसी है कि आज चत्रिज़गर की विद्ध्यारती प्रत्रिक छेत्र में अपनी युग्जिता का पर्चम फ़रा रहे हैं प्रिचात्रिशात्राओं आपकी इन उपलब्धियों से हम सभी गरवानित हैं और आस्वस्त हैं कि आगामे जीवन में आप और भी अनिक सफलताएं अर्जित करेंगे हम इस बात पर भी गरव है कि अप्रदेश का एक मात्र केंडरी विस्विद्याल है उन महां संत गुरुहासिदाजी के नाम पर है जिन्होंने आज से दो सो वर्स पूर समा सुधार एवं मनखे मनखे एक समान के अलग जगाई थी जिसकी जर्रत आज पूरे दुनिया को है मुझे पूर्ण विस्वास है कि संद्गुरुहासिदाजी के आजर सो शिक्षक एवं शिक्षक का अंसरन करते हुए जहां के छात एवं उनके शिक्षक चत्तिर गड़ राज के पुछतर सिक्षक सिक्षावे मनसंधान को नई उचाईयों पर लेकर जाएंगे सिक्षा किसी भी समाज के वह अजार सिला होती है जिस पर स्रेश्ट बेक्ति का निर्मान होता है यही स्रेश्ट बेक्तित राश्ट निर्मान में सबसे महत्पुण भूम का निभाती है मेरा मानना है सिक्षा ऐसी हो जो न सिर्फ ग्यान दाए हो बलकि जिवन में विनम्रता और नयतिक मुल्यों का स्रिजा नियों संपोसन भी करती रहे सात्रों को सफन नागरिक बनाना विस्विद्याले के महत्पुण उद्देश में से एक है आपकी शिक्षा आपको मानाता तो यह मात्र भूमी के सम्मान के लिए प्रेरित करेगी मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपका ग्यान आपके भूद्धिमत्ता जो इस विस्विद्याले से प्राप्त की है वा जिवन के समस्त बाधाओं का सामना करते हुए सफलता के नए सिखर में पहुँचाने में सायक होगी आप सभी को अपने चरित निर्मान प्राष्टी एक्ता की परंपरा को बनाय रखने है तो सवयम को समर्पित करना होगा किसी विस्विद्याले की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि उसने कितने गुणात्मक छात्र तयार किये एवं महां के शिक्षकों ने अनुसंधान ये विकास के छेत्र में कितना महत्पुन कार किया है आज की हुआ अपने परिवेश तेकना लाजी को ज़्यादा सहस्ता से समझ रहे हैं और आत्मसाद कर रहे हैं मेरा मानना है यहाँ को जितने जरुरत नए साधनों की है उससे अधिक जरुरत उन पर विश्वाज जताने की है उनकी बहुमिकर प्रतिभा को पहचानने की है अच्छी पढ़ाई करने का मत तो अपने इस्थान पर रहता ही है लेकिन अन्यगुन कौसल विश्यस्ताय भी यहाँ के लिए कई रास्ते खोलती है विविन चेत्रों से आ रही मांगों के अंसार माना संसाधन उपलब्द कराना है इसके लिए इसलिए मेरा मानना है कि विश्विद्यायलों के पाठकरम और सोथ सुधायें भी इसी आउसकताओं को पूरी करने वाली होनी चाहिए इस्थानी संसाधनों का बेहतर उप्योग वेल्य एडिसन इस्थानी विकास के माद्जम से छेत्री विसंगतियों को दूर करना भी आज एक चुनोती है और इसका सामना करने के लिए उच्छा के छेत्र में बिहारिक बदलाव के आउसकता है हमने यह देखा है कि 36 गड़ के इसमिता संस्कृती विरासत और लोक रंगों का सम्मान करके हम जनता के विकास में सरलता से भागीदार बन सकते हैं इसलिए युवाओं को इन मुल्यों से जोड़ना और इसके सांथ लेकर आगे बढ़ना जरूरी है 36 गड़ के चार चिनारी नर्वा गर्वा घुरुवा बारी कि परकल्पना पर आज उस सिक्षा के साथ प्रतेक विद्यार्थी को अपने ग्राम के विकास पशुधन के सरक्षन और किसक जिवन के विश्या को अध्यान अध्यापन के छेत्र से जोड़ने के आउसकता है ताकि उस सिक्षा जिवन के सभी पहलों से जुड़ सके इससे हमारे विश्युद्यार्थी सुधार्थी अपने अंचल की संस्विति और अस्मिता को विश्व पटल पर नई पहचान दिलाने में मात पूर्ण भूम का निभाने में सफल होंगे हम प्रदेश के महाविद्यालों को बरसों पुराने अभाओं से निजात दिलाने के लिए एक और जहां पंद्रा सो सेख्षणी ततर खेल अधिकारी के पदों की भरती कर रहे है वहीं खेल प्रदभाओं को समारने के लिए 36 गड़ खेल प्राधिकरन का गठन किया गया है खेलों के विकास के जिम्मेदारी निभाने में और द्योगिक संसाओं को भी सामिल किया जा सकता है हम ग्राम पंचायतों में राजय गांधी युवा मितान कलब का गठन करने जा रहे हैं जो युवा उर्जा का उप्योग श्रिजनात्मक ततर रचनात्मक कारियों में करेंगे खेल और विवनी विदाओं के प्रदभाओं को गाउं से लेकर राजिस्तर तक चिन्नित और चैनित करने के लिए युवा महासा का आयजन किया गया है और इससे हर साल करने का नेड़ना लिया है हमने युवाओं के प्रेणा सुरूत स्वामी वेकनन जी के राएपूर प्रवास की इस्मितियों को सहजने के लिए उनके प्रवास इस्थल को इसमारक के रूप में विक्षित कर रहे हैं अउस दिशा में करवाई शुरू कर दिये हैं उनके वैज्ञानिक और सरधर्म संभाव के विचारों से यौँ को सही दिशा मिलेगी मैं चाहता हूँ विस्दैले से उपाधी पाने वाले विवा अपने रोजगार ततक कहरेर के साथ समाजिक जिम्मेदारियों के निरुहन में अपनी भूमी का निभाएं नीमी तरुप से कुछ समय समाज को देना सुनिश्चित करें सास के उजनाओं और कारकरमों से इस्थानी जनता से जोड़ने में अपना योगदान दे एक बार मैं फिर कहता हूँ यहाँ की छमता उनके रत्नात्मक सोच पर विस्वास करके ही हम प्रदेश और देश का विकास कर सकते हैं मैं यहाँ से अपील करूँगा कि वे अपने देश के महान विभीतियों सुतंत्रता संगराम से नानियों देश को आजादी के बाद साथ दस्गों में अपने मेधा त्याग तपस्या से विकास के वर्तमान सिकप पहुंचाने वाले लोगों के बारे में जाने समझें अपने महान सविधान के बारे में ना सिर्फ जाग रुख हो बलके अन्य लोगों से इस विशव पर चर्चा करें सविधान के रक्षा का संकल्प लें आज से आपका जिवन एक नए अध्याश का सुरुआत हो रहा है मैं आप सभी को बढ़ाई एम सुप्कामना देते हुए आप सब के उजल भविसी कामना करता हूँ धन्यवाद जैहिन जैशातिजगर अब मैं हमारे समारो के मुख्या ति थी जो हमारे उपर महतिक रपाकर इस विश्य विद्याले में पधा रहे है मानेनी श्री रामनाथ कोविंद जी भारत के राष्ट्रपती को दीक्षांत भाशर प्रदान करने हेतू सादर आमंत्रित करती हूँ प्रदा आमंत्रित करती हूँ गुरू भारत करती हूँ गुनु भार्जिगाश के सुदियाने, दिराश्टर के लिए सांसुमार मोने रनुख लूटर से, सर्थिकर की राचिपाल, दूटी एंप्रिया विके, मुखमकी की भूजेश पते, मुरादीपकी प्रवेश्टर अचो मोदर, पुलपकी प्रवेश्टर अंदिला वुस्का सभी रंवानाजिशिगंग, वर्टिक्षक रंव, फूर एवग पर्वानाजिशिगंग, देविरो अच्छनुम। सतनाव संथ के संस्थापक, गुरु खासिदाजी के नाम करें साफिश्ट, इस केंजी विश्ट विज्राजिए ने आप सबके वीचाचर, मुझे बहुत सब्सक्तनता हुआ। यह एक शुकर संयोग है, कि आज में गीतान समारो कारो जले, आज सों बार के दिन के आज। हम सब वो जानते हैं कि गुरु धासिताजी के अन्मायों की मानता के इससाथ, सों बार के दिन को इशेव कोर्पर फुर मानते हैं। क्योंकि कौन बार के इजिन संस्क्ता संस्क्तर हिष्टी में गुरु धासिताजी का अवतारण हुआ। गुरु धासिताजी ने समाज के गंदोर कर्णों के अजिकारों की भी हिंगत किया। उन्होंने लोगों को आपस मेर्चूल सतास्का मरस्ता से रहने और सब्सक्तर के बात सब्सक्तर करने का संदेश। उनका संदेश था इसका कि वो मतेशी ने दिन देश किया मन के एक समान। अथाज सभी मन से एक समान। कोई केते विचे कि सत्य मानो का आउशन है। सत्य कि सेवा, करन, सैतन, जर्म, सैयं, स्मील, सता जर्यत्य का प्रटीव है। इसलिए लोगो को सतनाम का इसमार और धान करना चाहिए, तता समीछ रजलों के सट रश्मों का आदर करना क्यों सतनाम कंप के अन्याई करने करने और नियम कानुवों का सम्मान करने के लिए भी जाने जाते हैं मुझे पुर्वो खासिदाजी की कावं जन्यों पुर्मी गेरोट की धान की याज्टा के शुवसर निप्राव होने। वहां पर मैंने सांती वा संदेश का, सांती वा सद्भाव का संदेश देने वाले जैद धान की भकता के जासन देखे। मुझे इस्वरा है कि तिख्विवाज 6 नुवंबर 2017 की आत्रा की समय मुझे रूप के अग्वाईयों में जैद धान की एक प्रतिक्रशी भी धेंटी गे। इसे मैंने राजप्रति प्रमत में संभुचित इस्थान दिया। प्रमत में संभुचित प्रमत में संभुचित इस्थान दिया। आत्रा की संभुचित इस्थान दिया। एक प्रमत में संभुचित इस्थान दिया। का गौन प्राह। यहां की संभुचित इस्थान दिया। हमकी शुआ और तर्मा जैसे लोग दिया। सता जादरिया वखणवानी जैसे लोग भी पूरी दुनिया में जाने गा। ऐसा माना जाता है कि प्राशीन सक्षण कौशन स्भाष की राज़ानी किसी विलाज को रतन पूर्मेंती और उस समय ये इस्थान भाषा ताहिक्तु अकरा का मात्पोव केलर। अपनी उसकत सिक्षा संखाओं और उससे न्यार है कि कारा आज दी विलाज को सच्षेट्वेट्री न्यार जानी कि कहा जाता। प्रिये विद्यास्टो आज कामोटेशन की समय में फोड़ा करिवसन कर दिया। समगता आपको कुछ असुधा भी हुए। लेकिन आप सबने अपने छोटे राई पहनों जो आज वोड़ की परिक्षा में अपियर हो रहे हैं। उनकी अप्रतक शूर से आपने बहुत बढ़ी नदश की है। इसके लिए आप सभी सरावना के पाथ। प्रिय विप्यास्मों को आज पर्ना सब्सक्रादियां काथ। मुझे इंद लिए विएंक काशनबता हुई कि स्रावना काथ्ध साथ करने वाले चबस्तर विप्यास्मों के से बेश्णों की संखर सभाने पके है। और जैसा है कि मुपनासी बीगन देख दिया, यहां पर हमारे 10 यह जो रेशियो है, वो 6 और 9 का नहीं है, बल्कि रेशियो है साथ और टीम का. आके सभी का, क्योंकि एक बेटी हमारी से हमारे 3 मयाद आखु है, हमारे 3 मैधर निंबर की 2 मेधर हुए. इसलिए मेधर पानवों की संध मता 9 हो सकती है, बेट हैं, बेटियों की संध मता 6 हो सकती है, तीन मbon की हैं लेकिन वो जो छे वेडिया है उनोंने साथ मेड़ आसिक दिये और मैं सोच रहा था कि इस बच्टी का इसने दो मेड़ आसिक दिये है उसके माता पिता ने उसका नाप कुईणी है, कुईणी आज़र लेकिन उसने अपनी परफॉर्मस्स इक्सलेंट इन परफॉर्मस्स के देरे साथिक कर दिया है कि वो कुईणी से बचरके आप कुईणी यादो करना है क्यारे कि जाट को ओर नामांका में पी बेटियों की सिल्चा बढ़ लाए बेटियों की रुपलग्यों को देख तर ये वरोसा होता है कि आवसर में पर बेटिया हाज सेट्व में उप्रस्ट धर्षन का स्क्थी ये सुनहे बारत की एक तस्वीर है जो आज हम सम्लोग देखियों के मार्विश्य देखिए सेक्षित इवन में आप सब्कों भी सुपलता राप्वी कर उसमें आपके मादाजिता और सेक्षपों के तरे सहायता मारविश्य दर्षन और इसमें की बहुत बड़ी बहुता है उनके समातन तता पुदीवत्वत्वता की जबत आज मुझे उनके संतुस की अजे शेहरों पर दिखाई देखिए उक लग्यों की हुज्यां और वन्दास से रहे किस भाटबर में सभी आविवावतू पुरे विश्य दिखाई करना की मैं सरामने का एक बार की ओवर आप सब्का जहां के लाना मुझे प्रास हैंगे कि सिक्षाट आपनों कुछ देश के वर देखिए प्रास करना हैंगे बालकि एक अच्छा इंसाम करना और मैं प्राया कहता हूं कि जो अच्छा इंसान होगा यह भी वो डाप्र होगा तो अच्छा डाप्र होगा तीचर होगा तो वो अच्छा तीचर होगा विद्याथी होगा तो अच्छा विद्याथी होगा और यहां तक कि यह भी वो अच्छा इंसान होगा और वो यह भी अच्छा पत्वी हो सकता है और अच्छा पिता भी होता है। इसी प्रकार से यह बेटी हमारी अच्छी इंसान बन करके उप्रत्वी है तो वो एक अच्छी पत्वी, अच्छी माँ और अच्छी बेटी की भी बहुता है। विद्या ने नईतिक मूड्यों का समा विष बहुत आवस्ट है, क्योंकि नईतिक मूड्यों के बिना प्राप्ते विद्या समाच के लिए नह्यान कारी नहीं है। प्रिये सिक्षक्त हर विष बिद्यारे के लिए कट्खक रहे को विद्यार्चों में इमादारी, अनुशाशन, सैशोर्थ, कानुन के प्रति सम्मान और समय पावन जैसे जीवन मुद्यों का सिंचाथ। कभी भी त्यार्थी गां एक लोग कांति देश के सचे नागरिक बन सकी है। और कानुन की सासन को मज़ोर बना है। आज दुनिया में मारची कैटान एक आजनी को वज़िमी राश के रूप में हो रहे है। इसके लिए सभी देश काथी जिसे इसकर हमारे करिस्टर में हुआ पताई देशे लिवाओं की उच्जा के कंपर ही हमारे दुनिया में दुछा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टम तयार कर सके है। और आजने सब्सक्राइब की इससे देंकर अंत्रिक सुष्ट्यान सब्सक्र में अभूर को उप्लबियां आशिक करने मस्तफ़न है। सथिजगर्ण में आधिवासित आई बहनों की पहुत बरी आवा है। मुझे इसकार की पुसंदता है कि गुरु रासित आशित आशिक सिविजयलर हमारे आधिवासित बेटे बेटियों के जीवन में सिख्टा की जोटिक का प्रसाद आए। मुझे ये बताया गया है कि विश्विजयलर ने सिख्टा यह उन्यों से सम्मान होने। नवा तारफ उसक्तान देने इसके लिए विलुक्त ओरे इस आशिताओं के संद्शन देएं। इन देढ़ियर लाइविज सेंकर की स्टापना है। इन आशिताओं का संद्शन समात के लिए और दुहात पुए। क्योंकि आशिताओं को बचाने से हमारे परम पराओं और स्विस्क्तिती भी तरफ शाह सें। पूरी दुनिया के उस्टर्ष्ट विश्ट्रिप्यारों का आमको यही रहा है कि उनके पूर विज्यार्थी विश्व विश्व विज्यार्या के तरफ बात है। मुझे बताया जा है कि विश्व विज्यार्य के पूर विज्यार्यों में से कई प्रशाशत, टेख्णोप्रेट, वाइज्यारिक, आधि देश और दुनिया के अनेक उप्तरस्त संसानों में अपनी सेवा विज्यार्यों उन सभी से मेरा अनुदी कि अपना कुछ समय और स विश्व विज्यार्य के सेक्षिक वश्व कार्यों कोजें और विज्यार्यों कमाद वश्व में इन सभी पूर विज्यार्यों को से मैं और अगोज करूँ कियो करी विज्यार्यों अठाट जिस विज्यार्यों में सिक्षा प्राप की हो बर्स में एक पार वहां पर बहुत पॉस्ता देवियर पॉस्ता जनुप पिस्की वार्टम में चतिश कर आया था तो इरण आम माई का स्वासाय का दिनों और किसान सरुभू के आई दिनों से भी मिलने का स्वासा था वियरों मिलने कर एक ही परिशन में खेटी, बाखवाणी, पसुपादम, मुर्गी पादम, सहेद पादम, जेविक देटी और राइस में चलाने जैसे काले का दिनों और उन्होंने इस प्रगार की सबस्ता पाकर देश एक मिसाल देश उस यात्रा के जोड़ान में नक्सरी हि परिवारों के बच्चों के लिए इस पाकित, आस्टा जिद्या मंदे में विद्याद्म से उनके अन्वोस होने और उनकी संकर कर सक्क्ती दिते कुझे विद्वास से किनस्ताथ की विचार्ट आला से प्रहिए पुछ लोगों द्वारा की जाने आगे इस प्रिवारों को सिक्षा की रोजनी के तारे आगे पढ़ने का जो अवसा प्राप पोरा है उससे इस्टा और आथम के का दुश्ट द्रभाव इस सामें प्रडेश के हुख मत्री स्री भूपेश पर घेजवारा नव जवानों को रोजकार एकी राग के लिए ही जाने आगी सोजानी सरा आमी यह बहुत प्रश्णत्रा की बात है कि पुराजी प्रती के रूप में विश्यूरी ट्यारे को स्री अश्रोप मोजर जैसे शिक्षा भी और प्रफेशर अंजिला गुक्ता जिस्री मुचा वानुकुर्प्रती का ने पर प्राप ओद प्रति के घ्रापक खानला के लिए है कि विश्यूरी बीस्द्यारे को अपेली कुछ माघ्रबा कंशी लैसे जाओ जाने वाले द्रस परसьों ame यह विश्युविजयाले इसके सरोतम विश्युविजयाले में सामेर होगा, यह आखे सेंटर एक्स्रेंस करोगा, इस प्रकार के कुछ मात्वा कांसी बच्छा हमें प्रैक कर तिक ही आगे वर्दा होगा, एक नेकी में इसके साथ साथ और भी कहना चाहूगा, गुरुध रस्युविजयाले एक नेकी विश्युविजयाले एक समाज में इसके साथ की मानता है कि जो नेकी विश्युविजयाले होता है, वो परफॉर्मेंस दाइस जो है, वो इसके इसके से प्रैक्र नेकी विश्युविजयाले के लिए, बलकि I am expecting all the central universities कि कुटी अप्रजेंट one to perform better as compared to state universities in terms of standard of education and other allied services. You all are mandated to prove your worth being a central university. और मैं कहता हूँ कि जो लक्ष हमारा हुच्चा होगा है, तो हमारे प्यास की उस दिसा में अपने आप प्रवर होगा. अर्थ में एक बाद फिर मैं आजके जिछान समाद में प्रोजें कि कीवा रवार्ट का आपकर मेरा इससरी विज्यास्मों को बढ़ाई देता हूँ. में कामना है कि जिलन के नहीं सरह में प्रेश करते हुए, आप सब आपने सिक्षपों से में इसी तरथा माता पिता के वो बढ़ों से मेरे आश्री वार्ट के वरतर ठूप सफलता प्राप्ता है. चुहार के अंखाना संसु आपका जीवन तक मौंगर में हो धन्रवार्ट जै. मौत्य सिर्वानेश जी रामदा टो भी जी, हारत के राश्वरत के सर्थां सुल्ट, सभी प्रति धनों से में राश्री जनों ते राश्री देखिते हुए, आपका जीखिता हुए, आपकों। आपकान जेतु खड़े जोने के अनुगोज तर्पाहु तर्प्रस्टा आगी पिकागाई जाहिए लेगी।